अस्सलाम वालेकुम, आप सबको मैं welcome करता हूँ हमारे MS Excel course की एक और नई क्लास में। सो, पिछली क्लासेस में हमने लुकअप देखा, वी लुकअप देखा, उन दोनों को बहुत ही डिटेल में जाके बहुत सारे एग्जाम्पल्स पे हमने समझा। आज हम उसी का एक और फंक्शन Hlookup पढ़ेंगे। सो Hlookup क्या होता है, कैसे वर्क करता है, बिना टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं और मैं आपको अपनी Excel स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Hlookup function के बारे में और मैं प्रॉपर तरीके से आपको इसका वर्किंग मेथड बताऊंगा। जस्ट ये नहीं कि आपको यूज़ करके दिखाऊं और आप उसी तरीके से उसको यूज़ कर सकें। मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट समझाऊंगा, क्लियर करूंगा कि ये वर्क कैसे करता है, ताकि आप इसको किसी भी कंडीशन में जहां पर ये पॉसिबली अप्लाई हो सकता है वहां आप इसको यूज़ कर सकें। तो देखें, hlookup और vlookup सिमिलर हैं, इनमें ज़्यादा फ़र्क नहीं है, बहुत ही आ, मतलब सिमिलरिटीज़ हैं इनमें, बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ हैं। ये बहुत ही एक तरीके का मतलब एक तरीके का सेम वर्क करते हैं। अब मैं आपको थोड़ा क्लियर करना चाहूँगा। Hlookup का मतलब होता है हॉरिजॉन्टल लुकअप, ठीक है, और जो vlookup है उसका मतलब होता है वर्टिकल लुकअप। सो जो वर्टिकल लुकअप होता है वो डेटा को कुछ इस तरीके से कॉलम वाइज पिक कर रहा होता है, पर जो हॉरिजॉन्टल लुकअप होता है वो डेटा को रो वाइज पिक कर रहा होता है, ठीक है। हमने कल vlookup पढ़ा था, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके वो क्लास देखें तो आपको पता लग जाएगा vlookup कैसे काम करता है। तो अगर vlookup आप समझ लेंगे तो आपको Hlookup आसानी से सब समझ में आएगा। देखें vlookup कैसे काम कर रहा होता है, कॉलम वाइज, और वो फॉर्मूले में हमसे पूछता भी है कि दूसरा कॉलम सेलेक्ट करें, तो वो कॉलम वाइज काम करता है, खुद ही उसका फंक्शन है। पर अगर हमें रो वाइज काम करना है, रो वाइज इसे डेटा लिखनी है, तो हमें रो वाइज के लिए रो का फॉर्मूला चाहिए होगा, कॉलम का नहीं। तो रो के फार्मूले के लिए हम Hlookup को यूज़ करते हैं। काम दोनों मोस्टली सेम ही करते हैं। तो चलिए हम इसको ट्राई करके देखते हैं। हम एक शीट बनाएंगे जिस पे हम इसको समझ समझने वाले हैं, और यहाँ पर आ, मैं सबसे पहले कुछ नाम लिख देता हूँ जो कि हमारे स्टोर के टॉप प्रोडक्ट्स कौन से होंगे। मैं इस कॉलम की साइज थोड़ी बढ़ाऊंगा और उसके बाद टॉप प्रोडक्ट के बाद मैं कहूँगा हमारे पास जो है प्रोडक्ट कोड, और प्रोडक्ट कोड के बाद हम लिख देते हैं क्वांटिटी, प्राइस। अब यहाँ पर हमने चार चीज़ें लिखी हैं, ठीक है, और मैं इसको यहाँ से ऐसा करता हूँ कि थोड़ा सा हाईलाइट कर देता हूँ, बल्कि इसको ये कलर दे देता हूँ और बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर मुझे कुछ हेडिंग देनी है। मेरे शॉप पे लैपटॉप्स भी अवेलेबल हैं, मोबाइल्स भी अवेलेबल हैं, और वॉचेस भी अवेलेबल हैं, कैमरास भी हैं, माउसेस भी हैं। लोकल माउसेस नहीं, एक ब्रांड के महंगे माउसेस आते हैं बीस बीस हज़ार के, तो मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हमने ये डेटा लिखा। चलिए इसको हम सिर्फ स्टाइल देते हैं, बाकी ब्लैक एंड वगैरह नहीं कर रहे हैं हम। ब्लैक एंड वाइट कलर्स जो हम देते हैं हमेशा, कलर थीम, वो हम नहीं दे रहे इसको। और इसकी साइज़ में थोड़ी सी इंक्रीज़ कर देता हूँ, ठीक है, इतनी। मैं अपने इसको यहाँ पेस्ट कर देता हूँ hlookup function को। अच्छा देखिए, मैंने यहाँ पर इसको साइज़ को यहाँ से कॉपी किया और इन कॉलम्स की साइज़ भी मुझे इतनी करनी है, तो मैं पेस्ट स्पेशल से कॉलम विड्थ इधर पेस्ट कर दूंगा। अगर आपने पेस्ट स्पेशल की क्लास नहीं देखी तो जाके देख लें, और अगर देख ली तो अच्छी बात है। मैं इसको यहाँ पर रख रहा हूँ। अच्छा, अब देखें आ, ये hlookup काम कैसे कर रहा होता है, पहले तो ये समझना ज़रूरी है। हम सबसे पहले डेटा को लिख लेते हैं। अब यहाँ पर डेटा में दूसरा हमारा ऑप्शन है प्रोडक्ट कोड का, ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ, जो ये हमारा ऊपर जो बार हमने छोड़ी है इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, मर्ज करता हूँ, लिख देता हूँ store data, store data, store का डेटा है ये। आप किसी तरह का भी डेटा लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप स्टोर के डेटा पे अप्लाई करेंगे। मैं आपको एक एग्जांपल देके समझा रहा हूँ, ठीक है। और प्रोडक्ट कोड में हम लिखते हैं कि इस प्रोडक्ट का कोड है। मैं कुछ भी रैंडम नंबर लिख रहा हूँ, ये कोई एग्जैक्ट कोड नहीं होगा और इस तरह के कोड ज़रूर होते हैं, ये मुझे पता है, पर मैं फ़िलहाल एक अंदाजे पे लिख रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर कैमरा में कोड लिखा और अब लास्ट में हम कोड लिखते हैं माउसेस में, और माउस में हम कोड लिखते हैं, और उसके बाद आप इनको कर देंगे, इन सबको ही बल्कि सेंटर और बोल्ड कर दें और बॉर्डर भी दे दे तो अच्छा लगेगा, अच्छा लुक आएगा। सो इसको अभी तक बॉर्डर नहीं आया तो इसको भी हम बॉर्डर दे देते हैं। क्वांटिटी आपको जितनी भी लिखनी हो आप लिख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। सो यहाँ पर हमने क्वांटिटी भी लिख दी। अब प्राइस आप आ, मैं कहता हूँ डॉलर में लिखे अच्छी बात है, वरना आपकी मर्जी है। आप मैं इसको यहाँ पर करेंसी स्टाइल दे रहा हूँ, ठीक है। और करेंसी स्टाइल में हमने यहाँ पर लिखा 45, तो ये 45 डॉलर हो गया। और मैं कहता हूँ मेरे पास लैपटॉप हैं, चलिए मैं इसको करता हूँ 90 डॉलर के लैपटॉप अवेलेबल हैं, और कोई हल्के हल्के फुल्के से हम कह सकते हैं 90 डॉलर में। और मोबाइल्स हम कर देते हैं सेवेंटी, वॉचेस हम कर देते हैं सिक्सटी, कैमराज हम कर देते हैं वन नाइन्टी, माउसेस फोर्टी। सो बहरहाल हमने कुछ इस तरीके से रेट लिखे हैं और अब हम इन पे फार्मूला लगाना चाहते हैं। सो मैं यहाँ से टॉप प्रोडक्ट और प्राइस को कॉपी करूँगा, नीचे आके पेस्ट कर दूँगा। मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर रहा हूँ और मैं इसको यहाँ से hlookup को हटा देता हूँ। ठीक है, मैं इसको जूम इन कर लेता हूँ और अब इसमें आपको चाहिए रिज़ल्ट, तो आप इनको यहाँ पर आल बॉर्डर कर दें। इन दोनों सेल्स में हमें रिज़ल्ट चाहिए। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं जैसे आपको बेहतर लगे। चले मैं ऐसा करता हूँ कि इसको इधर लिख देता हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पर कर देता हूँ आल बॉर्डर। तो अब यहाँ पर हम फार्मूला लगाएंगे hlookup का और हम इसको यूज़ करके देखेंगे कि hlookup काम कैसे करता है, इसके functions कैसे काम करते हैं। तो इसको हम बहुत डिटेल में समझने वाले हैं। देखें यहाँ पर मैंने इक्वल hlookup लिखा, आप कहेंगे सेम तरीके से लिखा है, इसमें तो कोई फ़र्क ही नहीं है, पर रुकें, थोड़ा सा सेम है, मैंने कहा था सिमिलर है vlookup के, पर आप क्या करते हैं देखें vlookup में भी यही करते हैं कि सबसे पहले आपसे मांग रहा है लुकअप वैल्यू, ये आपकी वैल्यू है, सिलेक्ट कर लें, कोमा दें। उसके बाद आपसे मांग रहा है आपकी टेबल, तो जो डेटा है आपका वो सिलेक्ट कर लें, आपका डेटा ये है तो ये आपको सिलेक्ट करना है, हेडिंग्स की आपको आपको ज़रूरत नहीं है। सो हमने डेटा को सिलेक्ट किया, कोमा दिया। अब आपसे मांग रहा है कि रो इंडेक्स नंबर, अपना जो आपका जो रो इंडेक्स नंबर है वो सिलेक्ट करें, ठीक है। अब इसमें देखें एक बात आपको ध्यान से समझनी है, जब हम लुकअप vlookup यूज़ करते हैं तो उसमें क्या होता है, वो आपसे कॉलम पूछ रहा होता है, आ, को, किस कॉलम में आपकी हेडिंग है, किस कॉलम में आपका डेटा है, कॉलम इंडेक्स नंबर। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है रो इंडेक्स नंबर, मतलब वर्टिकल लुकअप जो होता है वो खुद ही कॉलम से डेटा उठाता है, कॉलम को देख के उसको नंबर बताना पड़ता है। तो उसी तरीके से हॉरिजॉन्टल लुकअप जो होता है वो रो से डेटा उठा, उठा, उठाता है और उसको रो नंबर बताना पड़ता है। क्लियर हो गया आपको? तो ये आपका रो वाइज डेटा उठाता है हॉरिजॉन्टल लुकअप। तो ये इसमें फ़ायदा है, जब आपकी डेटा अगर कॉलम वाइज है तो आप vlookup यूज़ करेंगे, अगर आपकी डेटा हॉरिजॉन्टल है तो आप hlookup यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर हॉरिजॉन्टल में आप क्लियरली देखें, आप हॉरिजॉन्टल लाइंस अगर देख लें तो इसमें आपको क्लियर शो हो जाएगा। यहाँ पर आप जो भी चीज़ लिखी हुई है आपने, ये सारी डेटा रो वाइज है। अब इसमें हमने सिलेक्ट जो की हैं वो कितनी रोज़ हैं, चार रो हैं। हेडिंग को हमने सिलेक्ट नहीं किया तो कितनी है, चार रो हैं। तो हमारी प्राइस कौन सी है, चौथी रो में है। अक्सर लोग कहते हैं सर फार्मूला vlookup का लगा रहे हैं या लुकअप का लगा रहे हैं वो सही नहीं लग रहा, क्योंकि आप कॉलम नंबर सही नहीं देते।
आपको कॉलम नंबर ये नहीं देना, जैसे कि इसमें पाँच लिखा हुआ है, मैं अगर पाँच दे दूँ तो ये एरर देगा, क्योंकि पाँच इसके अकॉर्डिंग है ही नहीं, पाँच खाली है, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग, क्योंकि इसमें सिलेक्ट चार कॉलम है और रोज़ हैं, ठीक है। इसमें हमने सिलेक्शन कितनी की है, चार रोज़ की की है, इसमें चौथे, और इस सिलेक्शन में चौथे नंबर पर प्राइस है। तो हमें हमारी सिलेक्शन में जो रोज़ हैं उनके नंबर्स के हिसाब से चलना है, ना कि Excel में कितनी रोज़ हैं उनके नंबर्स पे चलना है, उनके नंबर्स पे नहीं चलना, Excel के रोज़ के नंबर पे हमें नहीं चलना, हमने जो सिलेक्शन की है उसकी रोज़ के अकॉर्डिंग, उसके नंबर्स के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। तो इस सिलेक्शन में चौथे नंबर पर है प्राइस, हालांकि रो पांचवी है पर इस सिलेक्शन में चौथी रो है, तो हम इसको चार लिखेंगे, पाँच नहीं लिखेंगे, चार कॉमा जीरो ब्रैकेट बंद, जीरो हम एग्जैक्ट मैच के लिए लगाते हैं, कल मैंने आपको बताया था, तो वो एग्जैक्ट मैच के लिए है। यहाँ पर आप लैपटॉप लिखें अब, तो देखें आपका नाइन्टी आ गया। अब आप कहेंगे आ, सर नाइन्टी तो आ गया, पर हमें नाइन्टी डॉलर लिख, लिख, क्यों नहीं लिखाया? अब मैं यह भी आपको बताता हूँ, यहाँ पर अगर नाइन्टी डॉलर आपको चाहिए, इस पर क्लिक करें, सिंपली आप यहाँ से जाके इसको करेंसी में कन्वर्ट कर दें, करेंसी। अब आप जो भी चीज़ सर्च करेंगे, जैसे कि मैं कहूँ वॉचेस, तो ये डॉलर में उसका रेट बताएगा, जैसे हमने लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कैमराज, तो ये कैमराज में रेट, आ, उनका रेट बता रहा है। तो इस तरीके से बहरहाल हमें रेट ये बता रहा होता है। उम्मीद है कि आपको ये बहुत अच्छे से मैंने क्लियर किया है कि वरना लोग बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि Hlookup और Vlookup में क्या फ़र्क है। बहुत आसानी से मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की है, ठीक है। अब यहाँ पर आ, सेम तरीके से अगर आपको Vlookup यूज़ करना हो, आ, जैसे कि मैं इस डेटा को, कुछ डेटा को कॉपी करता हूँ और यहाँ पर मैं कंट्रोल अल्ट्रा वी ट्रांसपोज आपको मैंने पढ़ाया था, ये मैं पेस्ट कर देता हूँ। अब डेटा क्या हो गया, कॉलम वाइज डेटा हो गया, ठीक है। मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ डिलीट, इन दोनों कॉलम्स को बल्कि मैं उड़ा देता हूँ और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करता हूँ। और फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पर अब सिर्फ प्राइस जाननी है प्रोडक्ट की जो लिखे हम उनकी, तो यहाँ पर Vlookup लगेगा क्योंकि ये डेटा अब नीचे आ रही है, कॉलम वाइज आ रही है। आप इसमें वैल्यू सेलेक्ट करेंगे, टेबल सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद क्या मांग रहा है, कॉलम इंडेक्स नंबर। देखें वो रो मांग रहा था, ये कॉलम मांग रहा है, तो कॉलम इंडेक्स नंबर आप यहाँ पर देंगे टू, क्योंकि जो दो कॉलम आपने सेलेक्ट किए हैं इसमें दूसरे कॉलम में रेट है। टू दिया, कॉमा जीरो, ब्रैकेट बंद। अब आप लिखें यहाँ पर लैपटॉप्स, तो ये उनका रेट आ गया। तो इस तरीके से Vlookup काम कर रहा होता है, जो कि बहुत इजीली काम करता है। पर आपको हमेशा अपनी सिलेक्शन के अकॉर्डिंग काउंट करना है, कॉलम्स को, रो को, वो नंबर देना है, ना कि Excel के रोज या कॉलम्स को आप गिन के उनके हिसाब से चलते फिरें, तो फिर, फिर फार्मूला आपका एरर देगा। जैसे कि मैं इधर लिख दूँ, जैसे कि मैंने टू कॉलम लिखा है, मैं इधर लिख दूँ सिक्स, तो देखिए रेफरेंस का एरर आएगा। और यही एरर आपको मिल रहा होगा अगर आप नंबर, आप, आपने जब भी यहाँ पर नंबर गलत लिखा आपकी डेटा का, तो आपको रेफरेंस का एरर मिलेगा, ठीक है।
ये आपने बात ध्यान में रखनी है। तो आपने कभी भी रो में, रो के नंबर में या कॉलम के नंबर में गलती नहीं करनी। और एक और बात, यहाँ पर अगर कुछ लिखा नहीं होगा सामने वाली वैल्यू में, इसको मैं डिलीट कर दूँ तो यहाँ पर ये एरर आएगा, एन ए नॉट अवेलेबल, ठीक है। तो इधर आपको कुछ जब कुछ नहीं लिखा होगा तो भी एरर आता है, तो कुछ लिख लिया करें पहले, उसके बाद चेक किया करें फार्मूला शो कर रहा है कि नहीं। तो ये एक मेथड था जिसमें हमने vlookup को भी थोड़ा सा समझा, उसके जो डिफरेंसेस हैं Hlookup से उनको भी समझा, और इसमें हम किस तरीके से Hlookup को अप्लाई कर सकते हैं वो भी हमने बहुत अच्छे से देखा है। तो उम्मीद है कि आपको इन डिटेल, इन डेप्थ मैंने क्लियर किया है कि Hlookup और Vlookup कैसे यूज़ होते हैं, क्योंकि lookup functions Excel में बहुत बहुत अहमियत रखते हैं, डेटा एंट्री में बहुत यूज़ होते हैं, और लोग इसमें लोग जो है ना बहुत कंफ्यूज होते हैं, कहते हैं सर ये बहुत डिफिकल्ट चीज़ है, पर लुकअप जितनी अच्छी और आसान चीज़ कोई नहीं है। इनको थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है, इनके functions को समझने की ज़रूरत है कि कैसे अप्लाई होते हैं। बाकी इनमें कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं, बहुत आसान सी चीज़ें हैं। उम्मीद है अगर आप इन पर प्रैक्टिस करेंगे, इनको समझेंगे तो आपको ईजिली ये समझ में आ जाएंगी। तो उम्मीद है कि आपको ये क्लास समझ में आई होगी। आपकी स्क्रीन पर हमारा नंबर शो हो रहा होगा, आपका कोई भी क्वेश्चन हो या आप हमारे WhatsApp Group में ऐड होना चाहते हैं तो आप इस पर मैसेज कर सकते हैं। और आपको आ, कोई भी परेशानी है, कोई भी चीज़ समझ में नहीं आ रही पिछली क्लासेस में या इस क्लास में, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम आपको प्रॉपर तरीके से जवाब देंगे। और ये पूरा MS Excel का कोर्स है, तो आप पिछली वीडियोस भी हमारी देख सकते हैं। ये पूरा कोर्स कंटिन्यू है जिसमें हम पूरा Excel पढ़ाया जा रहा है बेसिक टू एडवांस लेवल। तो आप इसको देखें, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आप सिर्फ ये वीडियो देख रहे हैं तो उसको ज़रूर देखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको स्किल्स सीखने की वीडियोस और Freelancing की वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। Freelancing के रिलेटेड मेरा पूरा कोर्स अवेलेबल है फाइवर का, इस टाइप की चीज़ें आपको मिलती रहेंगी इस चैनल पर। तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इंशाल्लाह आप सबसे कल मुलाकात होती है, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।